हेलो प्रिंडस, वेलकम टो मैंज चैनल, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ फेस्बुक में आप अपना नाम चेंज के से कर सकते हैं, तो चैलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो स्टार्ट करने के लिए आपको ओपण करना पड़ेगा आपका फेस्बुक अब, आप को ओपन कर लीजिएगा आप ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको शो होगा आप वहां पर देख सकते हैं आपके राइट साइट टॉप पे त्री लाइन जो दिख रहे हैं आपको वहां पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आप नीचे आजाएए नीचे आने के बाद देख सकते हैं settings और privacy वाला ओप्शन उसको क्लिक करने के बाद जह फुस्ट वाप्शन आ रहा है box के अंदर settings उसको आपको क्लिक करना पड़ेगा जैसे आप settings पे click करते हैं यहाँ पे आपको पहला option नी दिखाई दे रहा होगा personal information कहेगे first option को आप click करेंगे first option पे आप वहाँ पे देख सकते हैं general में नाम edit करने का contact edit करने वाला और अजगर आपका email id वगेरा है तो वहाँ पे दिखा रहा है आप अपना नाम चेंज करना चाहते हैं तो name पे click करेंगे name पे click करते हैं यहाँ पे आपको three box दिखाई देंगे जिसे first name, middle name और last name के आप अपने हिसाब से according डाल सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पे अपना middle name नहीं डाल रखा है अगर आपको कोई middle name भी है तो आप यहाँ पे edit कर सकते हैं edit करने से पहले आप यहाँ पे नीचे जो note point लिखा है उसको आप पढ़ लीजेगा यहाँ पे बता रखा है कि आगर आप एक बार facebook में अपना नाम change करते हैं तो आप 60 दिन के बाद ही दुबारा change कर सकते हैं उसके अंदर आप दुबारा change नहीं कर सकते मतलब 60 days का gap आपको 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 देना होगा अगर आप दुबारा आपना नाम change करना चाते हैं तो आप यहाँ पे अपना नाम डालेंगे जो भी आप change करना चाते हैं वो वाला उसके बाद आप change पे क्लिक कर देंगे यहां पर जो दिखाए review change के के वहां पर आप टैप करेंगे टैप करने के बाद यहां पर आपका password भांगेगा जो facebook में आप login करते टाइम पर जो password डालते हैं आपको उस वाले को डालना पड़ेगा वहां पर डालते ही अगर आपका password राइट है तो वहां का changes जो भी है correction वह accept कर लेगा अधर्वाइस वह accept नहीं कर पाएगा चलि मैं इसे simply आपको करके बता रही हूं मैं अपना नाम फिलाद चेंज नहीं करूं और save changes पर क्लिक कर दीजिएगा आपका जो भी नाम अपने changes किया है पहले यहां पर वह सेव हो जाएगा तो आज के लिए इतना ही है simple वीडियो थी आगे और ऐसे वीडियो के लिए आप मेरे वीडियो को like share और subscribe जरूर कर लीजिएगा और भी वीडियो में आपके लिए लाते रहूंगी thanks for watching